इस वीडियो सीरीज में हम REET ENGLISH के टीचिंग मेथड्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे हैं, जो लेवल 1 और लेवल 2 की Language 1 और लैंग्वेज सेकंड दोनों की इंग्लिश के लिए इंपॉर्टेंट है। अगर एग्जाम से पहले आप ये वीडियोस देख कर जाते हैं तो आप टीचिंग मेथड्स के लगभग सभी क्वेश्चंस आराम से सोल्व कर देंगे। रीट एग्जाम में आने वाली इंग्लिश के लगभग सभी टॉपिक्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम इस चैनल पर डिस्कस करेंगे। तो अब देखते हैं question number 21, communicative approach to evaluation stresses on. Communicative approach, जैसा कि नाम से ही क्लियर होता है, कम्युनिकेशन से बना हुआ है। कम्युनिकेशन मतलब वार्तालाप। तो इसमें हम जोर देते हैं कि अपनी बात को हम कितने मीनिंगफुल तरीके से एक्सप्रेस कर पाते हैं। इसमें हम एक्यूरेसी पर फोकस नहीं करते, हम फोकस करते हैं कि हम अपनी बात दूसरे को समझा पा रहे हैं या नहीं समझा पा रहे। तो इस अप्रोच में हम क्या करते हैं, कोई लैंग्वेज सीखने के लिए लर्नर को मौका देते हैं गलतियाँ करने का भी, कि वो गलती कर करके बोल बोल के सीखे। तो वो अप्रोच क्या होती है, कम्युनिकेटिव अप्रोच। तो इस अप्रोच में हम फोकस करते हैं कंटेंट रिलेवेंसी पे, वोकेबलरी पे, फ्लुएंसी और फ्लेक्सिबिलिटी पे। तो किसी भी लैंग्वेज को सीखने की कम्युनिकेटिव अप्रोच में हम इन चीज़ों पे फोकस करते हैं। और हमारा मेन मकसद क्या होता है कम्युनिकेटिव अप्रोच से कोई लैंग्वेज सिखाने का, कि जो बात हम बोलना चाह रहे हैं उसका मीनिंग क्लियर हो जाए सुनने वाले को। तो आंसर क्या होगा, बोथ ए एंड बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, in communicative approach to teaching the teacher must know why it is. तो सबसे पहले देखते हैं कम्युनिकेटिव अप्रोच की हमने क्या बात की। इसमें हम फोकस करते हैं कि लर्नर कोई गलती करे तो करने दो, मैटर क्या करता है कि वो अपनी बात पहुंचा पा रहा है नहीं पहुंचा पा रहा। तो इसमें टीचर क्या करता है, कोई अगर लर्नर कोई लैंग्वेज सीख रहा है तो अगर वो कोई गलती करता है, ग्रामेटिकल मिस्टेक करता है, उसको नज़रअंदाज करता है, उसको सहन करता है। कम्युनिकेटिव अप्रोच में क्या होता है, क्या बेटर होता है, tolerate errors in students attempt to express themselves. Student अपने आप को अगर एक्सप्रेस कर रहे हैं तो उसमें कोई एरर करते हैं या गलती करते हैं तो उसको टॉलरेट करता है। कौन करता है, टीचर टॉलरेट करता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, the most important element in communicative language teaching is. Communicative language teaching का सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट एलिमेंट क्या है? एलिमेंट मतलब तत्व, कि क्या चीज़ पे हम ज़्यादा फोकस करते हैं। तो हमने देखा कि कम्युनिकेटिव अप्रोच में हम किस पे फोकस करते हैं, मीनिंग पे। किसी बात का मीनिंग निकलना चाहिए, वो करेक्ट है या नहीं वो ज़्यादा मैटर नहीं करता। मैटर क्या करता है, जो बात हम बोल रहे हैं उसका कुछ ना कुछ मीनिंग निकलना चाहिए। तो लैंग्वेज टीचिंग की कम्युनिकेटिव अप्रोच से क्वेश्चंस Language 1 में भी आएंगे और लैंग्वेज सेकंड में भी आएंगे, तो दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, recall type test is a test of. Recall type का जो टेस्ट होता है वो कौन सा टेस्ट होता है? अब रिकॉल की बात करें तो रिकॉल का मतलब क्या होता है, याद करना। अब याद करना किस सेंस में, जैसे कोई पीछे की हम कोई बात याद करें या कोई चीज़ें हमने सीखी उनको हम याद करने की कोशिश करें तो उसको हम क्या बोलते हैं, रिकॉल करना, पुनः मेमोरी में लाना।
जैसे अगर हम कोई एग्जाम देते हैं तो हम क्या करते हैं, रिकॉल करते हैं कि पीछे हमने क्या क्या पढ़ा था, उनको हम पेपर में लिखते हैं। तो रिकॉल टाइप टेस्ट में किस चीज़ को टेस्ट किया जाता है, मेमोरी को। अब क्वेश्चन नंबर 25 की बात करते हैं। One of the purposes of evaluation of learners is. अब सबसे पहले देखते हैं इवेल्यूशन क्या होता है। इवेल्यूशन का मतलब होता है मूल्यांकन। इसमें हम ये देखते हैं कि किसी लर्नर को हमने कोई चीज़ सिखाई तो कितना वो सीख पाया। तो मूल्यांकन का मेन पर्पज़ क्या होता है, assessment of the learners attainment. Attainment मतलब प्राप्ति, मतलब जो नॉलेज हमने लर्नर को बताई वो कितना उसको सीख पाया, ये क्या होता है, पर्पज़ होता है किसका, इवेल्यूशन का। तो आंसर क्या होगा, answer C. Question number 26 देखते हैं, इन द बाईलिंगुअल मेथड। अब बाईलिंगुअल मेथड की हम बात करते हैं। बाईलिंगुअल जैसे नाम से क्लियर होता है, बाई का मतलब क्या होता है, टू। तो बाईलिंगुअल मेथड में हम क्या करते हैं, दो लैंग्वेज का यूज करते हैं किसी लैंग्वेज को सिखाने के लिए। एक तो मदर टंग का यूज करते हैं और एक टारगेट लैंग्वेज का भी हम यूज करते हैं। जैसे अगर कोई कठिन शब्द आता है या फिर कोई फ्रेज आता है तो उसको सिखाने के लिए हम मदर टंग का यूज कर सकते हैं। तो आंसर क्या होगा, B. The mother tongue is used by the teacher to explain the meanings of new words and phrases. अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, in the situational approach a teacher tries to. तो सिचुएशनल अप्रोच में क्या होता है, हम इस तरीके की परिस्थिति डेवलप करते हैं जिस तरीके से जैसे रियल लाइफ कोई सिचुएशन हो। जैसे अगर कोई मार्केट की वोकेबलरी बतानी है किसी लर्नर को या किसी हॉस्पिटल के कुछ शब्द बताने, तो उस तरीके का कुछ सिचुएशन हम क्रिएट कर देते हैं क्लासरूम में। तो इस तरीके की अप्रोच के साथ किसी लर्नर को कोई लैंग्वेज सिखाना, उसको हम क्या बोलते हैं, सिचुएशनल अप्रोच। तो सिचुएशनल अप्रोच में हम क्या करते हैं, create a life like situation in the classroom for teaching a language item. अब 28 क्वेश्चन देखते हैं, an attainment test aims to measure. Attainment test का लक्ष्य किसको मेजर करना या नापना होता है। अटेनमेंट मतलब प्राप्ति, कि कोई स्टूडेंट जो हमने उसको बताया वो कितना अटेन कर पाया, कितना वो सीख पाया, तो उसको हम क्या बोलते हैं, अटेनमेंट टेस्ट। तो अटेनमेंट टेस्ट में हम किसको मेजर करते हैं, how much a learner has learn for what he has been taught. कोई लर्नर को अगर कोई चीज़ सिखाई गई तो उसमें से वो कितना सीख पाया, तो आंसर क्या होगा, ए। अब देखते हैं question number 29, one of the requirements of a good language test is that it must be. Requirement क्या होती है, ज़रूरत। तो एक अच्छे लैंग्वेज टेस्ट के लिए सबसे इंपॉर्टेंट रिक्वायरमेंट क्या होती है कि वो कितना रिलायबल है। रिलायबल मतलब विश्वसनीय। अब क्वेश्चन नंबर 30 देखते हैं, इंटरेक्टिव लिसनिंग इज। अब इंटरेक्टिव लिसनिंग क्या होती है, इंटरेक्टिव मतलब इंटरेक्शन करना, इंटरेक्शन मतलब एक दूसरे से कनेक्ट होना। अब कनेक्ट हम किस तरीके से होते हैं, जैसे अगर टीचर किसी लर्नर को कोई बात बता रहा है तो लर्नर कितना उस पर रिस्पॉन्ड कर रहा है। रिस्पॉन्ड मतलब प्रतिक्रिया देना, कितनी वो प्रतिक्रिया दे रहा है। जैसे अगर लिसनिंग की बात करें, हम किसी को कोई बात बता रहे हैं, वो सुन भी रहा है लेकिन वो रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा, तो इसका मतलब क्या होगा, ये इंटरेक्टिव लिसनिंग नहीं है। तो इंटरेक्टिव लिसनिंग में क्या इंपॉर्टेंट है, लिसनिंग एंड रिस्पॉन्डिंग, कि वो सुने भी साथ ही साथ उस पर कुछ प्रतिक्रिया भी दे।
रिस्पॉन्ड करे। तो आंसर क्या होगा? ए। तो आज के वीडियो में भी हमने 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस किए टीचिंग मेथड से रिलेटेड। आने वाले वीडियोस में हम और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे और REET English में पूछे जाने वाले लगभग सभी टॉपिक्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की हम बात करेंगे। तो इसी तरीके के और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.